इधर फोकस करो 25,000 रुपय कही बरबाद ना हो जाए एक और नया प्रोड़क्ट लॉंच हो चुक है मार्केट में जिसकी प्राइसिंग बहुत ज्यादा एग्रेसिव है I mean 25,000 रुपय में IKU का Z9S Pro मिल जाता है काफी बड़ा नाम है काफी बड़ा तो नाम है लेकिन क्या काम उतना बड़ा किया है Let's find out Hello sir, my name is Rahul, आप सबी का स्वागत है Master meeting के चल पर गले के खराश को सही करके शुरू किया जाए पहली बतातो कि इस फोन को मैं साथ दिनों से भी ज्यादा यूज़ कर रहा हूँ दिखने में, इन हैंड जब आप पकड़ोगे तो आपको पता से लेगा कि यह प्लास्तिक ही है यहां पर इसके फ्रेम्स भी आपको पूरे प्लास्तिक मल जाते है उसका बहुत बड़ा रिजन यह भी है कि यहां पर अगर इसका बैक लोग को देखोगे तो कहीं न कहीं यह आपको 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 जो फ्लैक्शिप फोन से जो पचास साथ हजार के आते उस तरीके का डिजाइन यह अपने आपको शो करता है जाता गरम नहीं होता है अब फ्रेंड के तरफ डिस्प्ले सेक्वेंट पर आइकोन थोड़ा सा बेटर काम किया जैसे कि कर्व एमुलेट डिस्प्ले डालना जो की 6.77 इंच का है एंड रिजुलिशन भी आपको फूल एजडी का मिल जाता है वेल इस मार्केट में आपको लगबक सेम प्राइस में जो है ना फ्लै डिस्प्ले मिलते जैसे वन प्लस प्रोवेट करते अपने नौट सी फूर में पीक ब्रैटनेस की जातक बात करें तो लगबक 4500 निट का पीक ब्रैटनेस यहां पर आपको मिल जाता है लेकिन अगर पर्चेस करते हो तो आइकू में आपको यहां पर HDR का भी सपोर्ट मिल जाता है जो लगबक इस रेंच के स्मार्टपोन पर मिसिंग है नाव लेट्स टॉक अबाट दी कॉलिटी तो देखे यहां पर कॉलिटी में कोई कॉम्प्रोमेस नहीं किया गया है सप्राइजिंग वन बिलियन क्या कलर इसमें आपको मिल जाते हैं अगर आप आप यूटूब ज्यादा देख रहे हो तो वहां पर आपको वज़से भी काफी अच्छी कॉलिटी तो मिल ही जाती है लेकिन अपार्ट फॉम एट जितने भी मेरे टेस्टिंग की हमारे नेट् सब्सक्राइब कर देखेंगे एंड वैसे भी कर दिस्प्ले होने के वज़े से जब भी आप एजडियर कंटेंट देखते हो तो कहीं न कहीं आपको थोड़ा जादा मुझा आता है प्लस रात में ओविसली कॉप डिस्प्ले होने का एक और बेनेफिट एक सफील होता है कि थोड़ा सा डिस्प्ले बाहर के तरफ आते भी देख रहे हो यानि कि ऐसा फील होता है कि हलका 3D इफ्रेक्ट आपको मिल रहा है सो मैं आपको सिंपल भाशन में बता हूं वन अप दी फाइनेश डिस्प्रे है इस रेंज में अच्छा यहां पर आपको डूल सीडियो स्पी कि इस रेंज की हिजाब से मुझे कोई इस था कंपलेंट है नहीं उसे के साथ इन डिस्प्ले फेंगा प्रिंट स्केनर में जाता है जो काफी अच्छे से काम करता है तो यहां पर भी कोई कंपलेंट की बात जहां तक आती है तो मैं इसके यूए सी थोड़ा सा डिसरपइं शिय्ज दूसरा चीज की नोटिफिकेशन से प्रिंट करता है एंट फंटच ओफ़ ऑफ दो और ऑफ झाइक स्प्रिशन का एक्स्परियंस उफ्टेंस का इनका से था इस आपको बढ़िया है जाए जाए तो आपको काफी स्टेबल यूए मिलेगा को ही जाथ जाधा जटक सब्सक्राइब करें दिक्कत क्या मालो में इस लाइक कि आप पेड़ वर के खाना तो खा रहा हो लेकिन वह थाली है ना वह थोड़ी से अच्छल सजागे नहीं दी गई सब्सक्राइब करें अपडेट करने की जरूरा है वैसे एक फाइदा भी है इस यूई का कि बहुत ही कम बग्स देखने को मिलता है यानि कि आप एंड्रोइड के दुनिया में प्रदम रोखोगे ना तो काफी फोन ऐसे भी जिसमें काफी बग्स मिलता है लेकिन आइपोन में नहीं आता है यूई बहुत ही स्टेबल में कांट होता है आपको दो मेजर अपग्रेट मिल जाएगा एन उसके उपर आपको तीन साल का जो है आपको सिकरेटी अप्रेट भी मिल जाएगा अच्छा पर्फॉर्मस की जहां तक बात है तो यहां पर आपको साइट नी यहां पर जो इनका हर्ट को यूज किया गया है वो तूपॉइंट सिक्स्ट्री है जो आपके सेंडर यानि कि नॉर्मल जो हमारे एक्जम्पल नॉट सी फोर की बात कर ले उनमें भी आपको सेम कोर के स्पीड में मिल पाता है तो आपको इसको किस तरह से ओवर क्लॉक्ट क किया होगा या किस तरह से ट्यूनिंग किया लेकिन कोर्स के नंबर बिल्कुली सेम है लेकिन रियल वल्ल के बात कर लेता है तो तो यार डेली उसको कोई दिक्कत निये 120 हट को यह ऐसा चला था जैसे कि इसके बहुत ज्यादा बढ़र है लेकिन जब पर्फॉमेंस के तरफ अगर इन फूचर इसमें अपग्रेट आता है तो यह एजी लिए उसको चला लेगा सप्राइसिंग लिए 120 एप्पेस का बीजय मैं बहुत ज्यादा बढ़िया चल रहा था कभी कवा लैक करता है लेकिन सप्राइसिंग अच्छा चल रहा था सो एक चीस तो है कि पर्फॉम आइकू का जेट नाइन क्या ना में आइकू का जेट नाइन एस प्रो कुल्फिल करवा देगा अच्छा एक और चीज़ है कि कूलिंग के मामले में यहां आपको 30 cm2 का जो है कूलिंग सिस्टम प्रवाइड किया गया है एक्शली उसका इफेक्ट भी दिखता है जब मैंने इसमें section किया, long section किया, gaming में, specially PJY जिसको मैं 120 fps में run करवा रहा था मेरे इस phone में तो वहां पर heat मुझे feel हुआ ही नहीं and mostly fast charging को अब अपने setting में जाके तो वहां पर जब अपको बैटरी फट आप चार्ज होते है ना fast charging पर तो वहां पर पर फोन काफी गरम होता है 8882 का 50 million pixel वाला sensor देखने को मेल जाता है और उसे क्या आपको एक 8 megapixel का वाइड एंगल और एक और पता नहीं इसमें camera दिया गया है पुझे समझ नहीं रहा है किसका है विकास ना company ने बताया है ना किसी official website मुझे मिला है चोड़ियो उसको हम भी इकनूर कर देता उनकी तरह है ना फ्रेंट कैमेर आपको सोलाइम आप एक्सल का मिल जाता है अच्छा एक चीज़ है कि यहां पर जो यह sony IMX 882 को यूस किया गया है यह लगभग वीवो के V30 series में भी यूस किया गया इस लाइक यह जो अंडर 30,000 वाले सेग्मेंट के स्फार्ट फोन से ना मिला पकड़ो ना 20-30,000 के बीच में यह संसर को इंपलिमेंट किया जाता एंड बाकी तो उप्टमाजिशन पे कि भाई जितना अच्छा आपका बहतर बहतर आपके फोटो साइंगे यहां पर आपको एक्टमाजिशन काफी जादा बढ़िया मिल जाती है मैंने जब भी इसमें बाहर आउट्डोर टेस्टिंग किया है HDR शॉट से लिका ले तो इसी कॉलिटी मुझे काफी जादा इंप्रेस कर पाई इवन पोट्रेश भी इसमें मुझे काफी जादा बहतर बात तो बड़ी यह है कि इस रेंज में मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था मुझे यूशुली लगता है कि आयकू का कैमरा 25 रुपे में शायद इतना आपको बहतर लिकाल पाएगा लेकिन नहीं कहीं नहीं कहीं इसमेर को रॉंग प्रूफ किया और सबस्यादा रॉंग प पर आपको डीटील भी बहुत बढ़िया मिल जाती है या इसा नहीं कि प्रॉस्सिंग के चकर में डीटेल लॉस हो रहा है कहीं रात में आप सेंपल खीचोंगे तो काफी आपको मजा आएगा काफी इंप्रेस हो जाओके सेंपल के साथ हमने तो काफी सेंपल लिका ले मिल जाएंगे डिसेंड मिल जाएंगे रेंज के हिसाब से फ्रेंट केमेर आपको डिसापॉइंब्मेंट कर साथ है तो मिलता नहीं तो वीडियो रिकॉर्डिंग तो बहुत ज्यादा अंस्टेबल फूटेज आपको मिलता जो बिल्कुली यूसलेस है ऐसा लगी है कि कोई चार साल पांच साल पुराना स्मार्टफोन चला रहे हो अगर रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो बड़ चांतक बात है तो सेल्फी आपको डिसेंड मेल जाती है वीडियो के बिरादरी का है थोड़ा बहुत ब्यूटिफिक अनकर होगे तो मस्त एकदम थोड़ा ग्लोव सा स्क यह करवा देगा लेकिन नेच्रल फोड़ोग्राफी जाता पसंद करते हो सेल्फी तो फिर आपको इंप्रेस कर पाएगा यह ना अब बात करते से बैटरी के बारे में राइट तो देखो मैंने ना लास्त ताम ना आइकू का ना आइकू ना इन पर यूज क्या था जो 35,000 के सेग्मेंट का वन अब बेस्ट स्मार्टफोन था जिसमें आपको सबसे हाइस बैटरी बैक अप मिल जाता था यानि उसकी बैटरी लग बग देड़ दो दिन तक चल जाती थी अब यह कुछ मैजिकल अप्टोमाजिशन है जो आइकू हमारे इस फोन में भी यूज किया ह अब यह जाती है तो यहां पर लगबग आपको 50 पसंद चार्ज करने के लिए ठीक है लेकिन बात वह नहीं एक बार फुल चार्ज करने के बाद इसकी बैटरी लाइफ इस चास इंसे न आपको आट-ट गंटे का आप जो है आट-ट गंटे का आपको ऑपको स्कृन आप मेर है और उसके हिसाब से भी फोन की जो बैटरी है वो मुझे नेक्स लेवल प्रोवाइड कर रहा है मतलब अगर आप एक लाइड यूजर में आपको सिंबल भाशन बाता रहा हूं अगर आप लाइड यूजर तो आपको देड दिन से दो दिन का बैटरी बेक अभी प्रोवा अच्छा यहां पर कनेक्टिविटी में भी एक अच्छी चीज में आपको बता दूँ कि इसमें आपको 5G प्लस प्लस का नेटवर्क मिल जाता है विच एक्शुली मीन्स कि यहां पर पहले तो 5G कवरेज ही 50% एक्स्टा इसको मिल जाता है ठीक है और उसे के साथ जो 5G बै इस रेंज में 25,000 में इस फोन में भी डाल दिया है तो एक बहुत बड़ा बेनेफिट है फॉर 5G यूजर्स एन उसे के साथ मेजरली सारे इंडियां 5G बैंड अवेलेबल है कनेक्टिविटी में कोई इसमें अभी तक अभी तक में बोल रहा हूं मैंने जिस इतने दिन जो स्टार लग जाता है उपर उसका मीनिंग यही है कि रिकमेंडेशन है कि भाया इसको पानी या फिर मिटी से जुई रखिए लेकिन बाइचंस चले जाता है तो कहीं ना कहीं थोड़ा वद यह बचा लेगा लेकिन इस रेंज में 64 मिलना भी एक बहुत अच्छी बात है तो इसका भी ध्यान रखा है काफी अच्छे से अब बात कर लेते हैं इसके फाइनल वर्डिंग के बारे में तो क्या आपको यह फोन लेना चाहिए अभी Amazon से तो देखिए पहली बात तो जब भी कोई नया फोन लॉंच होता है तो मैं अकसर उनको कहता हूं कि थोड़ा वॉइ इस फोन को कहीं ना कहीं एक पॉइंट एक जगे से मैं इसका प्रॉब्लम को पिक करो आपको बता हूं कि एक सा मेजर प्रॉब्लम है तो वो मुझे नहीं मिल रहा है लेकिन एक चोटा सा है मतलब फ्रेंड के बात करें तो खाली जैसे इसमें स्टी अबिलिटी नहीं मिल द कंपणी का वीडियो तो मैं आपको बोल रहा हूं जाओ नोट खरीद लो बस कोई नहीं बोलता है से कंपणी के वीडियो में कोई नहीं पसंद दे जाने दो मतलो आईकू भाई मतलो जाओ नोट खरीद लो लेकिन आपकी मर्जी आपके पैसे बट मुझे एक्च्वल में इ से कंटेंट बनाने की कोशिश में पूरी तरह सा करता रहूंगा यह नाइन वीडियो कम आ रहे उसका रीजन काफी सारे है कुछ इंटरनल फैमिली चीजे है जो आप छोड़ो बात में कभी इसके लिए बात करेंगे लेकिन मैं ट्राइ कर रहूं कि अपने सीचेशन को सही क अधर के रिकॉर्ड कंटीनिव वीडियो बना पाऊं मिल तक लिए वीडियो में टेक्या ध्यान रखेगा बाबाई